नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. बंगाल को लेकर अब सियासी कोहराम मचना शुरू हो गया है। वहां पर टीएमसी BJP के बीच तो पिछले कई महीनों से लगातार जो है सियासी माहौल गर्म है, लेकिन Bihar में भी उसको लेकर सियासी हलचल जो है मचना शुरू हो गया है। हमने कई दिन पहले खबर ब्रेक कर दिया था किस तरीके से नीतीश कुमार बंगाल को लेकर काफ़ी सीरियस हैं, राजद सीरियस है और वो राजनीतिक बयान भी देते रहे हैं। हाल ही में जीतन राम मांझी ने भी स्पष्ट कर दिया है कि अब जो है हम पार्टी Bihar से बाहर अपना पांव पसारने के लिए तैयार है और ये पहली दफा होगा जब हम पार्टी Bihar से बाहर के किसी राज्य में चुनाव लड़ेगी। हम पार्टी ने कहा कि हमारे चौंतीस मुद्दे हैं जिन पर हमारा पूरा पार्टी का संगठन, हमारा विचारधारा टिका हुआ है और इन्हीं मुद्दों के जरिए हम चाहेंगे कि पश्चिम बंगाल में भी ये मुद्दे जो हैं वो लागू हों। तो वो अब स्पष्ट कर चुके हैं अपना रुख कि अब वो Bihar से भी बाहर पश्चिम बंगाल में चुनाव लड़ेंगे। कहा जा रहा है कि वो 26 सीटों पर चुनाव लड़ने की रणनीतियों पर विचार कर रहे हैं। साथ ही साथ स्पष्ट कर दिया कि वो एनडीए के अंदर जरूर हैं, हालांकि पश्चिम बंगाल की अगर बात करें तो वो नीतीश कुमार का साथ लेंगे, लेकिन भाजपा का साथ लेंगे या नहीं, उनके साथ गठबंधन करेंगे या नहीं, ये भाजपा के गुण दोष पर निर्भर करेगा। हम आपको बता दें कि प्राइवेटाइजेशन की बात हुई थी आ, तो उसमें जीतन राम मांझी ने जो है बाकायदा केंद्र सरकार के बजट का विरोध भी किया था और कहा था कि अगर निजीकरण होता है तो वहां भी आरक्षण का प्रस्ताव होना चाहिए। तो जीतन राम मांझी अब स्पष्ट कर चुके हैं कि पश्चिम बंगाल में वो जो है दो दो हाथ करने के लिए तैयार हैं। पश्चिम बंगाल चुनाव की बात करें तो Bihar की जितनी सियासी पार्टियां हैं, जेडीयू ने गुलाम रसूल बलियावी को भेज दिया है, पश्चिम बंगाल का चुनाव प्रभारी बना दिया है और वहां कहा जा रहा है कि वो सत्तर से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। और वो इस बात को भी स्पष्ट कर चुके हैं कि BJP के साथ उनका गठबंधन जो है Bihar में है, Bihar से बाहर नहीं है। और इसके लिए जो आपने जब हमने खबर ब्रेक किया था, कन्हैया कुमार से जब वो मिल रहे थे तो हमने एक एंगल ये भी दिया था, एक तो कि उनको जो वाम दल हैं उसके अंदर जो है उनके खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाया गया। इसके अलावा एक एंगल और दिया था कि पश्चिम बंगाल में चुनाव होने वाले हैं और वहां पर वाम दलों का अपना एक प्रभाव है, तो नीतीश कुमार कन्हैया कुमार से इसलिए मिल रहे हैं ताकि पश्चिम बंगाल में वे अपनी स्थिति को मजबूत कर सकें, क्योंकि वहां पे गलूम गुलाम रसूल बलियावी जी हैं, अल्पसंख्यक वोट बैंक है, साथ साथ अगर वाम दलों का समर्थन मिल जाता है, कन्हैया कुमार की पार्टी का समर्थन मिल जाता है, तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार एक मजबूत स्थिति में आ जाएंगे। इस इस तरीके से इसको देखा जा रहा था। अगर राजद की अगर हम बात करें तो श्याम रजक, अब्दुल बारी सिद्दीकी यहाँ से मिलने के लिए पहुंचे थे। हालांकि ममता बनर्जी से मुलाकात नहीं हुई, उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी से मुलाकात हुई और उन्होंने जो है श्याम रजक से मुलाकात की और कहा कि हम जो है डायरेक्ट तेजस्वी यादव से बात करना चाहते हैं। हालांकि जब ममता बनर्जी की तरफ से राजद को जो है खास रिस्पांस नहीं मिला, तो अब जो राजद है वो कहीं ना कहीं वाम दलों के साथ और कांग्रेस के साथ गठबंधन करने को तैयार है। सीताराम येचुरी ने इसकी पहल भी कर दी है और कहा जा रहा है कि राजद जो है कांग्रेस और वाम दलों के साथ गठबंधन कर सकती है। तो पश्चिम बंगाल चुनाव को लेकर Bihar की सियासी पार्टियां काफी गंभीर हो चुकी हैं और इसी को देखते हुए जीतन राम मांझी भी एक विकल्प पर विचार कर सकते हैं जिसमें वो नीतीश कुमार का साथ लेंगे। फिर स्पष्ट कर दूं, उन्होंने कहा है कि वो 26 मुद्दों पर वहां पर चुनाव लड़ेंगे और ये पहली दफा होगा जब जीतन राम मांझी की हम पार्टी Bihar से बाहर कहीं चुनाव लड़ेंगी। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि बंगाल की सियासत में क्या कुछ होता है। हालांकि मुख्य मुकाबला तो BJP और टीएमसी के बीच में है, लेकिन बाकी और कई विकल्प हैं। तो राजनीति यह देखना होगा कि और कौन-कौन से गठबंधन बनते हैं और फिर मुकाबला क्या होता है। हम आपको बता दें कि बंगाल में, पश्चिम बंगाल में दो सौ चौरानवे विधानसभा सीटों के लिए चुनाव होना है। तो आप देखते रहें Bharat Live, जो भी तमाम अपडेट्स होंगे हम लगातार आपसे साझा करते रहेंगे। आप देखते रहें Bharat Live. बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।